कुंवर सिद्धांत सिंह यूट्यूब चैनल देखने वाले मेरे सभी भाइयों को मेरा नमस्कार। किसान भाइयों, आज हम आए हुए हैं जी एस एग्रो के ऊपर। ये फार्मट्रैक के ऑथराइज डीलर हैं। मैं आपको इनकी पहले ही तीन वीडियो दे चुका हूं, जो कि फार्मट्रैक पैंतालीस अल्ट्रामैक्स, फार्मट्रैक साठ पचपन, टी ट्वेंटी के ऊपर थी। आज हम और अब हम बात करेंगे इसके एजेंसी पर जो लास्ट ट्रैक्टर खड़ा है उसका। इसका नाम है फार्मट्रैक साठ ई पी आई मॉडल है, जो classic pro series power max series का ये ट्रैक्टर आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले मैं इसको आपका इसका ओवरऑल लुक दे लुक देता हूँ। आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार और गुड लुकिंग ट्रैक्टर आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी शानदार और सिंपल सोबर लुक के साथ ये ट्रैक्टर आता है। देख सकते हैं आप टोटल ये इसका पीछे का हिस्सा लगभग साठ पचपन जैसा ही आपको ये ट्रैक्टर देखने को मिलेगा, लेकिन काफ़ी सारी खूबियाँ हैं इस ट्रैक्टर में उसके मुकाबले। ये पचपन एच पी की कैटेगरी में आपको देखने को मिलेगा। अगर इसकी टी ट्वेंटी सीरीज़ की अपन बात करें तो वो पचपन वो पचास एच पी में आती है। ये पचपन एच पी का ट्रैक्टर आपको देखने को देखने को मिलेगा। सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके सामने की ओर से। तो इसमें आपको कंपनी फिटेड बम्पर देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं कंपनी फिटेड ये बम्पर आपको देखने को मिल जाएगा। फ्रंट में अगर बात करूँ तो इसमें आपको फार्मट्रैक की बैजिंग देखने को मिलेगी। ये देख सकते हैं आप फार्मट्रैक साठ की ये बैजिंग। काफ़ी शानदार और सक्सेसफुल ट्रैक्टर अपनी कैटेगरी के अंदर है। हरियाणा पंजाब साइड इसको बहुत पसंद करते हैं। इस पर कई गाने गाने भी बन चुके हैं। आप देख सकते हैं फार्मट्रैक साइड ई पी आई की बैजिंग आपको देखने को मिलेगी। क्लासिक प्रो ये सीरीज़ ये पावर मैक्स का आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूँ इसके फ्रंट एक्सल की तो इसमें आपको एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं दोनों साइड। बागवानी के लिए से आप कम में <laughs> इसकी चौड़ाई को आप कम और बढ़ा सकते हैं। आपको यहाँ लिंक आप देख सकते हैं, आपको लिंक लॉक देखने को मिलेगा सामने सामने की ओर। अगर बात करें इसमें मिलने वाली स्टीयरिंग की तो इसमें आपको डबल एक्टिंग में आपको यहाँ पावर स्टीयरिंग देखने को मिलेगी। आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार चीज़ है। अगर मैं बात करूँ इसके ट्रैक्टर के टायर साइजों की तो इसमें आपको फ्रंट का टायर आपको सात पचास सोलह का देखने को मिलेगा। सिंगल ऑप्शन में ये आता है सात पचास सोलह का फ्रंट टायर। और अगर मैं बात करूँ इसके पिछले टायर की तो इसमें आपको सोलह नौ अट्ठाईस का आपको पिछला टायर देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं इसके ट्रैक्टर के इंजन की तो इसमें आपको चौंतीस सौ तैंतालीस सी सी का तीन सिलेंडर पचपन हार्स पावर का इंजन आपको देखने को मिलेगा। इसमें आपको इंजन खोल के नहीं दिखा सकता क्योंकि इसकी <laughs> जो एयर फिल्टर है इसी में एंगेज है, इसको हटाने में बहुत टाइम लग जाएगा और इस कारण वीडियो लंबी हो जाएगी। सबसे पहले अगर बात करूँ मैं इसके सामने की हेडलाइट की, आप देख सकते हैं इसमें आपको बहुत काफ़ी बड़े हेडलाइट देखने को मिलेंगे दोनों साइड। अब बात करते हैं इसके इंजन की, मैं आपको इसका इंजन दिखाता हूँ। ये साइड से आप इसका इंजन देख सकते हैं।
अब मैं आपको साइड से इसका इंजन दिखाता हूँ। तो ये है कुछ Farmtrac साठ ई पी आई का इंजन क्लासिक का। लगभग आधे ज़्यादा इंजन तो आपको बाहर से दिख जाएगा, सबको सिलेंडर वगैरह आपको ऊपर से देख देखने को मिलेंगे। अगर बात करें इसके इंजन रेटेड आर पी एम की तो इसमें आपको अठारह सौ पचास आर पी एम देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूं, अगर मैं आपको फिर से इसकी जानकारी दूँ, ये इसमें आपको चौंतीस सौ तैंतालीस सी सी का पचपन हार्स पावर का तीन सिलेंडर इंजन देखने को मिलेगा। जिसकी अगर मैं आर पी एम की बात करूँ तो वो आपको अठारह सौ पचास आर पी एम देखने को मिल जाएगी। अगर बात करें इसमें मिलने वाले पंप की तो इसमें आपको बोश का तीन इनलाइन पंप देखने को मिलेगा। इसमें आपको तीन नोज़ल देखने को मिल जाएंगी इसके। ये रहा इसका डीजल फिल्टर, एडिशनल आपको एक फिल्टर दिया जाता है प्योरिटी के लिए। अगर मैं बात करूँ इसकी कूलिंग की तो इसमें आपको वाटर कूल्ड कूलिंग देखने को मिलेगी, लेकिन कूलेंट के साथ आता है ये ट्रैक्टर। अगर बात करें इसके बैटरी बॉक्स की तो इसमें बैटरी बॉक्स अंदर की ओर नहीं बाहर की ओर देखने को मिलेगा। और यहाँ से आप इसको खोल सकते हैं। आप चलते हैं इसके साइड, ये आपको इसमें बारह बारह वोल्ट का अल्टरनेटर देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ इसके पंप सिस्टम की तो इसमें आपको डुअल पंप सिस्टम पंप देखने को मिल जाएंगे। एक ये रहा, अलग अलग आपको सेपरेट पंप देखने को मिलेंगे। ये जो पंप है ये जाता है सीधा पावर स्टीयरिंग के लिए, ये वाला। यहाँ आपको अलग से एक टैंक देखने को मिलेगा जिसमें आपको इस साइड आप देखें अंदर की ओर तो आपको यहाँ एक एडिशनल टैंक देखने को मिलेगा ऑयल के लिए, जो कि पावर स्टीयरिंग के लिए उपयोग होता है। और ये दूसरा आप देखें ये हाइड्रोलिक के लिए पंप दिया गया है। ये इसका ऑयल फिल्टर आप देख सकते हैं, Farmtrac की खुद की मैन्युफैक्चरिंग है। ये जाता है सीधे पीछे की ओर। तो ये है इसका इंजन। अब मैं ले चलता हूँ आपको इस ट्रैक्टर के पीछे और देता हूँ इसकी पी टी ओ और लिफ्ट वगैरह की जानकारी। आप यहाँ देख सकते हैं Farmtrac की बैजिंग, ये यहाँ साठ की badging, E P I badging, power max, ये क्लासिक प्रो सीरीज़, ये रही इसकी पचपन एच पी की <laughs> बैजिंग। अब ये सारे ट्रैक्टर अपडेट हो चुके हैं। साठ पचपन जो पचपन एच पी में आता था वो साठ में आने लगा है, और ये साठ जो पचास एच पी में आता था ये पचपन का ये भी हो चुका है। ये रही इसकी सामने की ओर लाइट है, आप देख सकते हैं। इसमें आपको एल ई डी लाइट देखने को मिल जाएंगी। काफ़ी हैवी बम्पर आपको देखने को मिलेंगे दोनों साइड। अब आ चुके हैं इसके पीछे। सबसे पहले मैं आपको पीछे की सारी जानकारी देता हूँ। इसमें आपको सबसे पहले बैक रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाएगा, बॉर्डर जेलिकन होल्डर देखने को मिल जाएगा। इसकी सीट की अगर मैं बात करूँ तो एडजस्टेबल है, आपको <laughs> डबल ऑब्जर्वर बॉल देखने को मिल जाएंगी। इसका कंट्रोल आपको आगे की ओर देखने को मिलेगा ए सी डी सी लीवर के साथ। अगर बात करें इसके पावर इसकी हाइड्रोलिक की तो इसमें आपको सिंगल सेक्शन सेंसिंग वाली लिफ्ट देखने को मिल जाएगी। ये देखिए आप लिंकेज सिस्टम, इसमें आपको यहाँ चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिलेगा।
ये रहा किसान भाइयों इसका टूल बॉक्स, मेटल में आपको इसका टूल बॉक्स देखने को मिलेगा। ये शायद लॉक है तो ये खुल नहीं रहा है। ये इसके दोनों काफ़ी हैवी मेटल के बम्पर आपको देखने को मिल जाएंगे। इसका एल ई डी पीछे का लाइट दोनों साइड आप देख सकते हैं। ये एडिशनल लाइट्स, ये इसका पकड़ने के लिए आपको काफ़ी मजबूती दी गई है। और इसकी कैनोपी अगर मैं बात करूँ ऊपर तो काफ़ी हैवी मेटल की कैनोपी आपको देखने को मिलेगी। अगर बात करें इसकी लिफ्ट की तो इसमें आपको आपको बताता हूँ। अगर बात करूँ इसकी लिफ्ट कैपेसिटी की तो इसमें आपको अठारह सौ के जी की लिफ्ट कैपेसिटी देखने को मिल जाएगी। इसलिए अभी थ्री पॉइंट लिंकेज सिस्टम के साथ आता है। ये देख सकते हैं आपको थ्री पॉइंट लिंकेज सिस्टम, ये काफ़ी सक्सेसफुल लिंकेज सिस्टम है चैनों के मुकाबले में, क्योंकि ये काफ़ी हैवी ड्यूटी और लंबे समय तक टिकाऊ रहते हैं। अगर मैं बात करूँ इस ट्रैक्टर के रिडक्शन सिस्टम की तो इसमें आपको इनबोर्ड रिडक्शन सिस्टम देखने को मिलेगा। इसका आप देख सकते हैं बैकेज, काफ़ी हैवी बैकेज आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूँ इस ट्रैक्टर की पी टी ओ की तो इसमें आपको बयालीस दशमलव पाँच एच पी की, समझ कीजिएगा चौवालीस दशमलव पाँच एच पी की पी टी ओ पावर आपको इस ट्रैक्टर में देखने को मिलेगी। अगर मैं बात करूँ इसकी पी टी ओ पर टाइप की तो इसमें आपको single multi speed reverse P T O <laughs> देखने को मिलेगी। अगर मैं बात करूँ इसके पी टी ओ स्पीड की तो आपको अठारह सौ दस आर पी एम देखने को मिल जाएगी। अब चलते हैं किसान भाइयों इसके ट्रैक्टर के ऊपर और मैं आपको दिखाता हूँ उसका ट्रांसमिशन वगैरह की सारी जानकारी। अगर बात करें इस ट्रैक्टर पर मिलने वाली वारंटी की तो वो आपको देख सकते हैं यहाँ पर पाँच पाँच सौ घंटे, पाँच हज़ार घंटे या पाँच साल की आपको इसमें वारंटी देखने को मिल जाएगी। अब चलते हैं किसान भाई इस ट्रैक्टर के ऊपर, जिसमें आपको सिंगल पैदान देखने को मिलेगा। आइए चलते हैं इस ट्रैक्टर के ऊपर। ये आप देख सकते हैं इसकी सीट, सीट आपको एडजस्टेबल देखने को मिलेगी। ये आप देख सकते हैं आपको उसको सीट एडजस्टेबल देखने को मिलेगी। इसका आप आगे पीछे अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। अब आ चुके हैं किसान भाइयों अपन इसके ऊपर। तो सबसे पहले अगर बात करें इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की तो इसमें आपको साठ लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा। इसमें आपको single O R B M देखने को मिलेगा। ये रहा इसकी काफ़ी शानदार पावर स्टीयरिंग। स्टीयरिंग की का प्लेसमेंट जो है काफ़ी शानदार है और काफ़ी कंफर्टेबल स्टीयरिंग आपको इस ट्रैक्टर में देखने को मिल जाएगी। अगर बात करें इसके मीटरों की, इसमें आपको <laughs> मैकेनिकल मीटर सारे देखने को मिलेंगे, लेकिन जो रीडिंग है वो आपको डिजिटल देखने को मिल जाएगी। ये रहा इसका आर पी एम मीटर, ये रहा इसका फ्यूल मीटर, कूलेंट मीटर। ये बाकी साइड लाइट के लिए होता है, अगर कोई चालू होता है इसमें ऑपरेट हो जाता है। तो किसान भाइयों आप देख सकते हैं ये रहा इसकी हाथ की रेस, ये देखें आप, ये इसकी हाथ की रेस, इसकी बटन आपको यहाँ दी गई है। ऊपर से आपको प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन भी कंपनी ने दी गई है। कोई शानदार बात है, कंपनी इन चीज़ों पे ध्यान दे रही है। अब अगर बात करें इसके बाकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टरों की तो इसमें आपको ये देख सकते हैं, आपको ये लाइट के लिए दिया गया है, ये आपका हॉर्न, यहाँ आपको बारह वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट देखने को मिल जाएगा। और किसान भाइयों आप देख सकते हैं ये आपको पुलिंग स्टॉप लीवर देखने को मिल जाएगा। ये इसका चाबी लगाने के लिए स्विच, ये बाकी इसके कंट्रोल।
ये देख सकते हैं आपको गेज ऑयल यहीं से डालने के लिए ऑप्शन दिया गया है। ये इसका डिफरेंशियल लॉक आपको देखने को मिल, ये आपको पी टी ओ डिफरेंशियल lock जो होता है वो है। ये आपको पी टी ओ यहाँ से आप लॉक कर सकते हैं, डिफरेंशियल लॉक। अब अगर बात करें इसकी ट्रांसमिशन की तो किसान भाइयों आपको इसमें फुल्ली कांस्टेंट मैश ट्रांसमिशन आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर मैं बात करूँ वहीं इसके गियरों की तो इसमें आपको आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स गियर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर मैं बात करूं इस ट्रैक्टर के मिलने वाले क्लच सिस्टम की तो इसमें आपको सिंगल डुअल दोनों दोनों क्लच का ऑप्शन देख सकते हैं। ये जो ऑप्शन है ये डुअल क्लच डुअल क्लच में आप देख सकते हैं, इसमें इंडिपेंडेंट एक अलग सी पी टी के लिए क्लच दिया गया है। इसके अकॉर्डिंग आप इसकी रेस को कम या बढ़ा सकते हैं। ये इसका हाई लो का लीवर। अगर मैं बात करूँ इसके लीवर प्लेसमेंट की तो इसमें आपको साइड शिफ्ट गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी शानदार है, क्योंकि इतना बड़ा ट्रैक्टर है तो साइड शिफ्ट की तो होना नॉर्मल चीज़ है आज के ज़माने में। अगर मैं बात करूँ वहीं इसके क्लच की तो इसमें आपको सिंगल सिंगल डुअल क्लच दोनों का ऑप्शन आपको कंपनी देती है, आप अपनी सुविधा अनुसार ले सकते हैं। ये जो आप ऑप्शन मॉडल ऑप्शन आपको मैं बता रहा हूँ जिसमें बैठे हैं अपन वर्तमान में, वो आपको डबल क्लच में देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूँ उसके ब्रेकों की तो इसमें आपको मल्टी, अगर बात करें इसके ब्रेकों की, इसमें आपको multi plate oil immersion brake देखने को मिल जाएंगे। ये देख सकते हैं आप, काफ़ी शानदार प्लेसिंग है। ये देखें आप, यहाँ को आपको बीच में आप देख सकते हैं इनके लॉकिंग सिस्टम आपको दिया गया है। अगर इस लॉक को अपने पीछे की ओर से हटा दें तो आप सिंगल दोनों का अलग अलग से उपयोग कर सकते हैं। ये रही इसकी पैर की रेस, ठीक है, काफ़ी शानदार और लाइट रेस आपको देखने को मिलेगी। अगर बात करें इनके गियरों की, आप देख सकते हैं इसमें आपको चार गियर आएंगे और एक एक गियर आपको पीछे की ओर देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात सारे गियर लगा के दिखाता हूँ आपको, आपको यहाँ क्लच दबाइए, ये देखें आप, फर्स्ट सेकंड काफ़ी शानदार, ये फर्स्ट रहा, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये बीच में आपको रिवर्स देखने को मिलेगा। ये रहे इसके बाकी पोजीशन और ड्राफ्ट लीवर, जिसे अपन ए सी डी सी लीवर कहते हैं। ये देख सकते हैं आप, काफ़ी शानदार मूवमेंट है इनकी। और ये रही आपको पीछे की ऑब्जर्वेबल कंट्रोल करने के लिए आपको यहाँ दिया गया है। बड़े इंस्ट्रूमेंट को आप यहाँ से आराम से कंट्रोल कर सकते हैं, जो बड़े आप कोई चीज़ चलाते हैं इस ट्रैक्टर के ऊपर। अब चलते हैं किसान भाइयों उस ट्रैक्टर के नीचे और मैं आपको दिखा देता हूँ उसकी अन्य जानकारियाँ। आइए चलते हैं नीचे। सबसे पहले आपको फ्यूल टैंक बता चुका हूँ, इसमें आपको साठ लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा। और ये रही इसमें आपको care twenty four into seven direct की बैजिंग। आपके को अगर इस ट्रैक्टर के संबंधित कोई भी समस्या होती है तो आप इसके सीधे कॉल सेंटर कॉल सर कॉल कर सकते हैं, वो आपकी सारी जानकारी का निवारण वहीं से कर देंगे। आप किसान भाइयों बात करते हैं इस ट्रैक्टर की कुल लंबाई की, तो वो आपको चौंतीस सौ पचासी एम एम देखने को मिल जाएगी। अगर वहीं मैं बात करूँ इस ट्रैक्टर की कुल चौड़ाई की, तो वो आपको अठारह सौ दस एम एम देखने को मिलेगी। अगर बात करें इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की तो वो आपको तीन सौ नब्बे एम एम देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूँ इस ट्रैक्टर के व्हील बेस की तो वो आपको इक्कीस सौ साठ एम एम देखने को मिलेगा। अगर बात करें इसके टर्निंग रेडियस की तो वो आपको पैंतीस सौ एम एम देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ इसकी ड्राइव वेरिएंट की, जिसमें आपको सिर्फ टू व्हील ड्राइव में ये ट्रैक्टर आता है, इसका फोर व्हीलर कोई भी अभी मॉडल कंपनी ने नहीं बनाया है। अगर बात करें इसके फॉरवर्ड स्पीड की तो इसमें आपको इकतीस दशमलव इकतीस किलोमीटर प्रति घंटे की आपको फॉरवर्ड स्पीड देखने को मिल जाएगी। और वहीं अगर बात करें उसकी रिवर्स स्पीड की तो इसमें आपको चौदह दशमलव छः किलोमीटर प्रति घंटे की रिवर्स स्पीड देखने को मिलेगी। तो किसान भाइयों, ये था फार्मट्रैक का साठ क्लासिक प्रो। जैसे एजेंसी पर हम आए हुए हैं, मैंने आपको बताया जी एस एग्रो उनका नाम है। मैं आपको उनका नाम पता, एड्रेस सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उनसे सीधी जानकारी कर सकते हैं। आप उन्हें कॉल करें, उनसे कहें कि हम कुंवर सिद्धांत सिंह यूट्यूब चैनल से आए हैं, वो आपको सारी जानकारी देंगे इस मॉडल और इसके अन्य सारे फार्मट्रैक के मॉडलों की। ये यहाँ के ऑथराइज डीलर हैं। तो किसान भाइयों, कैसी लगी वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे साथ ऐसे ही। और मैं आपको अन्य ट्रैक्टर की वीडियो दूंगा। धन्यवाद।